आई फ्रेंज तो आज हम बात करेंगे जेके SSB क्लास 4 पोस्ट 5000 MCQ with Detail Theory 8575 पोस्ट जो की 2020 की यह जो Advertisement No.1 2020 का आया है गवर्नमेंट का जेके SSB का District Cadre, Divisional Cadre और Union Territory Cadre जिसके अंदर सबजेक्ट्स हैं Basic Mathematics, Basic Reasoning, Basic English, General Awareness and Science यह विनोट पॉब्लिकेशन के दोवारा है Government of Jammu in Kashmir as per Jammu in Kashmir Service Selection Board अच्छा इसके अंदर ना सिरफ 5000 MCQ with Detailed Theory इसके अंदर 20 Practice Exercise Sets भी है तो और Important Features भी है इसके सारा का सारा Topic Wise दिया गया है Theory और MCQ Examination Experts के दोवारा बनाया गया है Up-to-date General Awareness जैसे मतलब COVID-19 Coronavirus के बारे में और जो Chinese Apps बैन हुई है India-China conflict बहुत कुछ इसके अंदर बिलकुर रिसेंट सब चीज़ें दी गई हैं और Most Expected Questions with Answers भी है तो बहुत ही अच्छी बुक है Let's See From Inside ठीक है यह बुक है और इसे लिखा गया है डॉक्टर हरिहर पांदे और प्रोफेसर नीना घई जी के द्वारा ठीक है चली आगे बढ़ते हैं यह इसका सालेबस है दोस्तों आप इसको अपने सालेबस के साथ मिला सकते हैं सब्सक्राइब करना परिशन यह है मैंस का पॉर्शन जो कि 20 मार्क का है ठीक है यह सारा का सार आप देख सकते हैं बिल्कुल अकॉर्टिन को सालेबस है यह बी 20 मार्क का है और उसके बाद आता है बेसिक इंग्लिश यह देखे दोस्तों बहुत ही अच्छा क्वालिटी है यह basic English आ गया और फिर आ गया general awareness and science, okay, 40 marks, आप जैसे कि देख सकते हैं, आप अपने सलेबस के साथ भी compare करेंगे, बिल्कुल exactly यह IS पर दसलेबस है, आई यह contents पर ध्यान देते हैं, contents में इनकी सबसे अच्छी बात है, subjective as well as MCQ है, तो जैसे कि आप एक topic देख सकते है, percentage, average, जैसे कि अगर मैं आपको compare करके दिखाऊं, सलेबस के साथ basic mathematics में percentage है, देखे, percentage, average, time, work and distance, इसी तरीके से, यह सारे के सारे topics आपको मिल जाएंगे, बहुत ही अच्छे तरीके से, और सबसे अच्छी बात है, हर एक topic का multiple choice question उसके साथ में दिया गया है, पहले theory दी गई है, फिर multiple choice, फिर theory, फिर multiple choice, इस तरीके से, यह 20 marks का हो गया, ठीक है, basic mathematics, आशा करता हूँ दोस्तों, आप अपने सलेबस के साथ compare कर लिया होगा, अब आते हैं basic reasoning पे, theory, multiple choice, theory, multiple choice, हर एक topic की theory और multiple choice है, 20 marks का basic reasoning भी हो गया, चलिए आगे बढ़ते हैं, यह देखे, basic English, ओके, यह भी 20 marks का है आप देख सकते हैं, articles, mcq, synonyms, mcq, यह सारे का सारा, according to syllabus, हर एक की theory और फिर उसका multiple choice, ओके, फिर आते हैं general awareness and science, यह आप अपने सलेबस के साथ मैच करिए, यह दिखिए, सबसे अच्छी बात कि इस तनी अच्छे तरीके से इन्होंने इसको detailed में दिया हुआ है, 40 marks का जो ह जो कि national level के coronavirus and all, यह दिखिए, दोस्तों, आपको मैं और भी चीज़े दिखायता हूँ, ban of Chinese apps, ठीक है, तो India-China conflict, यह सब कुछ आपको इसके अंदर मिल जाएगा, जो भी recent हो रहा है, यह होता जा रहा है, तो यह मुझे बहुत ही अच्छी चीज लगी, इसी तरह से इसके multiple choice questions है, पर यह देखिए, sports, multiple choice, पर इंडियन culture की थीओरी सारी, फिर multiple choice, मतलब हर एक topic की थीओरी और उसका multiple choice है, यह देखिए, Indian history, यह देखिए, इतनी ancient है, medieval है, modern है, ठीक है, इस तरहीके से फिर उसका multiple choice, पर इंडियन geography की थीओरी, पूरी की पूरी, उसका multiple choice, capital state हो गया, पूरी, multiple choice, general science में, फिर chemistry, biology आ गई, फिर उसका multiple choice, ठीक है, health, hygiene, and sanitation, पूरी की पूरी की पूरी की पूरी की पूरी, उसका multiple choice, history of जमूरी की पूरी तीक है, तो देखिए, दोस्तों, उसके बाद आते है, practice exercise sets, कितने हैं, यह देखिए, दोस्तों, 20 practice exercise sets हैं, ठीक है, और फिर हम आते हैं, tips to score excellent marks in class 4, post exam by JKSSB, ठीक है, तो बहुत ही अच्छे तरीके से, अब दिखाता हूँ, मैं आपको इसके अंदर, यह देखिए, percentage है, ठीक है, इसकी पूरी की पूरी theory, और फिर example, शुरू हो जाते हैं, यह आप देख सकते हैं, यह सारी की सारी theory examples, और यह सब इसके बाद multiple choice questions शुरू हो जाते हैं, यह देखिए, बहुत ही अच्छे तरीके से, इन्होंने multiple choice दे रखे हैं, यह multiple choice, ठीक है, और जैसे ही इसके answers आ गए, उसके बाद उसके hints and explanation है, हर एक chapter की इन्होंने hints and explanation दे रखिए, दोस्तों, यह देखिए, बहुत ही अच्छे तरीक इसके examples के साथ दी गई है, यह देखिए, उसके बाद इसका multiple choice questions, ठीक है, यह देखिए, multiple choice इसके questions है, ठीक है, इस तरीके से, और इसके answers के बाद आएगा, क्या, hints and explanation, हर एक question का hints and explanation इसके अंदर दिया गया है, पिर आता है time, work and distance, यह देखिए, यह इसकी theory है, ओके, यह examples के स मुझे बहुत ही खुशी हुई, यह book देखिए, जो मैं आपके साथ share कर रहा हूँ, यह सारी के सारी theory, उसके बाद multiple choice आता है, okay, multiple choice, यह देखिए, इतना सारा multiple choice, okay, answers के बाद उसके hints and explanation, और उसके बाद मैं आपको दिखा हूँ, इन्होंने extra भी दे रखा है, speed, time and distance, ताकि आपकी और ज्यादा अच्छे तरीके से practice हो, क्योंकि time, work and distance ही तो है, topic, तो speed, time and distance दिया है, ताकि आपकी ज्यादा ज्यादा और आपकी detail तरीके से आपको इस concept की पूरी तरह से समझ आए, पिर multiple choice questions इसके यह देखिए, पर आपर देने के बाद hints and explanation, देख रहे हैं दोस्तों ठीक है, इसी तरीके से ratio and proportion, यह देखिए, proper तरीके से remember points and all, यह देखिए, सारा का सारा theory आ गया, ठीक है, examples के साथ आ रहा है, जो कि कहीं खतम ही नहीं हो, I'm sorry, यह देखिए, आचा करता हूँ दोस्तों, आप पूरी तरह से इस चीज़ को देख रहे हैं, और समझ रहे हैं, क यह कितनी अच्छी book है, और कितनी useful book है, जैसे कि हम ratio and proportion पर देखिए, यह सारा theory है, यह देखिए, examples के साथ है, okay, examples चल रहे हैं, ठीक है, और फिर आते हैं, multiple choice questions, यह देखिए दोस्तों, फिर multiple choice questions हैं, इतने सारे, और उसके बाद आता है, उसका hints and explanation, मुझे लगता है, इस से बहतर चीज आपको कहीं मिल ही नहीं सकती, क्योंकि यही चीज हमें, हमारे basic जो concepts हैं, वो clear करती है, ठीक है, यह theory के बाद यह देखिए, problem of age के theory के बाद, multiple choice questions आ गए, ठीक है, उसका hints and explanation, इसे तरीके से पूरी book में आईए दोस्तों, मैं आपको इसके अगले chapters पे भी ले चल यह देखिए, यह देखिए, यह English आ गई, ठीक है, यह देखिए, comprehension आ गए, आपको मैं comprehension का दिखाता हूँ, यह बहुत ही अच्छे reading comprehension है, इन्होंने comprehension पूरे अच्छे तरीके से दे रखे हैं, passage 1, passage 2, passage 3, passage 4, तो मतलब यह book इतनी मोटी book है, खतम ही नहीं होती, और इसके अं साइस, sets भी हैं, ठीक है, तो यह proper अच्छे तरीके से, वो भी आ जाते हैं, इसी तरीके से, यह बहुत ही अच्छा, जैसे मैं आपको दिखा हूँ, यह spellings का chapter है, यह आप देखिए, ठीक है, कितना अच्छे तरीके से इन्होंने दिया हुआ है, proper spellings का chapter भी, जो कि जिसके अ आपको दिखाता हूँ, ठीक है, इसी तरीके से general awareness in science पे आते हैं, ओके, यह general awareness in science है, coronavirus का यह देखिए, कितना आ रहो गया से तो जो एप है, जिनको प्रदान मंतरी जी ने हमें डाउनलोड करने के लिए बोला था, band of Chinese apps and all, ठीक है दोस्तों, तो मतलब मुझे लगते है, इस ठीक है, यह सारी की सारी ठीक है, उसके बाद हमारे यहाँ पे MCQ शुरू हो जाते है, COVID-19 पे यह देखिए, दोस्तों मैं कहता हूँ कि आपको इससे बड़िया चीज शायद market में और कहीं भी नहीं मिलेगी, आपको यह सारी की सारी चीज एक ही book में मिल रही है, इसी तरीके इसे मेरे को यह book बहुत ज़्यादा बसंद आई, और मैं आपको यह भी दिखाना चाहता हूँ, यह देखिए, जैसे ही यह खतम होता है, anyways मैं आपको reasoning का portion नहीं दिखाया, इसके अंदर reasoning भी है, यह देखिए, proper तरीके से यह reasoning है, और यह reasoning का portion यह देखिए, analogy ठीक है, यह द के उसके बाल इसका multiple choice questions दे रखें, so मुझे लगता है कि आपको, यह देखिए, relationship concepts है, ठीक है, blood relations जो होते है, relationship concepts जो है, proper तरीके से इसका mcqs and all figure, तो मुझे लगता है, यह देखिए, कितने अच्छे तरीके से, इसके अंदर figure odd one out जो है, इन्होंने ना सिरफ numbers की दी है, numbers की की विदी है, alphabet की विदी है, और इन्होंने figures की विदी है, तो जिस भी तरीके का question आपको exam में पूछा जाएगा, हर तरीके से, आपको भी, आपकी help होगी, चारो के चारो topics, चारो के चारो subjects मैंने आपको दिखा दिये, अब मैं आपको ले चलता हूँ, कहां पे, यह जो topic है, practice exercise sets, बहुत ही बढ़िया तरीके से मैं आपको बताता हूँ, यह देखे दोस्तों, ठीक है, practice exercise sets, इसके अंदर इन्होंने जिस तरीके से दे रखा है न, हर एक practice exercise set को, अगर मैं बोलूँ यह देखो, ठीक है, यह देखे, practice exercise set, मतलब यह शुरू होता है, और हर एक question के आगे, मतलब इन्होंने जहाँ जहाँ जरूरी है, कि हाँ जो शायद पिछले सालों में आये थे questions जो है, उसके आगे important, very important भी डाल रखा है, कि आपके पास अगर time कम है, तो आप किस तरीके से main questions को practice कर सकते हैं, और भी मैं आपको कुछ दिखाना चाहता हूँ दोस्तों, यह दिख जाता है, और 8575 post के लिए है 5000 MCQs with detailed theory plus 20 practice exercise sets, जिसके अंदर marked important, very important, most important question based on important previous year papers also sir, तो मुझे मैं as a student आपको बिलकुल यह recommend करता हूँ कि please, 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 please go for this book, क्योंकि यह book बहुत अच्छी sale भी हो रही है market के अंदर, और मुझे लगता है कि इससे आपका exam पकी तरीके से पका crack होगा, to all the very best for this book, that's it, thank you so much, आपने मुझे इतने प्यार से सुना, और अगर आपका कोई भी सवाल हो तो please, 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 मुझे आप comments में लिख सकते हैं, मुझे आपका जवाब देने में बेहत खुशी होगी, thank you so much